आज की वीडियो का टॉपिक है add Kajabi form submissions to Google Sheets. सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने Kajabi के form submissions को ऑटोमेटिकली Google Sheets में ऐड करवा सकते हैं। तो इसके लिए आपको ऑटोमेशन सेट करना होगा Kajabi और Google Sheets के बीच में। Then क्या होगा, जब भी Kajabi में कोई भी यूजर आके फॉर्म सबमिट करेगा, हमारा एक पर्टिकुलर फॉर्म जो हमने हमारे यूजर्स के साथ शेयर करके रखा है या फिर किसी वेबसाइट के अंदर जो है हमने उसे एम्बेड करके रखा है, तो जब भी कोई यूजर उस फॉर्म को सबमिट करेगा तो ऑटोमेटिकली उस सबमिशन की डिटेल्स हमारी Google Sheets में ऐड हो जाएंगी बिना हमारी इन्वॉल्वमेंट के। तो कैसे ये ऑटोमेशन सेट करना है मैं बताऊंगा पूरी की पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। आप अपना अकाउंट फ्री में बना चुके हैं तो आपको क्लिक करना होगा साइन इन पे। मैंने भी बना लिया इसलिए मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। उसके बाद एक्सेस नाउ पे क्लिक करूंगा Pabbly Connect के नीचे। Then यहाँ पे हमारे सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का। क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे अपना वर्कफ्लो को नाम देने के लिए। तो मैं अपने वर्कफ्लो को नाम दे देता हूँ Kajabi to Google Sheets. Okay, मैंने नाम दिया है Kajabi टू Google Sheets. आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि जब भी मेरे Kajabi से बने हुए फॉर्म को कोई यूज़र फिल करे तो ऑटोमेटिकली उस form submission की डिटेल्स मेरी इस Google Sheets में ऐड हो जाएं, जिसका नाम है Kajabi form submission details. Okay, जैसे कि फॉर्म सबमिट करने वाले का नाम, उसका ईमेल एड्रेस और उसका फ़ोन नंबर। तो ऐसा मैं चाहता हूँ। ऐसा करवाने के लिए मुझे Pabbly Connect पे आना होगा, अपनी फर्स्ट एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा Kajabi को, सर्च करके चूज़ कर लेना होगा। ओके, then उसके बाद ट्रिगर इवेंट में मुझे चूज़ करना होगा न्यू form submission को। Then Pabbly Connect ने मुझे वेबहुक यूआरएल दिया है जिसको मैं कॉपी करूंगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने Kajabi के एक फॉर्म को Pabbly Connect से। तो मैं आ जाता हूं अपने Kajabi पे और सबसे पहले अपने फॉर्म्स को ओपन कर लेता हूं। तो फॉर्म्स के लिए मैं क्लिक करूंगा मार्केटिंग पे। मार्केटिंग पे क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करूंगा और यहाँ पे ऑप्शन आएगा फॉर्म्स का, क्लिक करूंगा फॉर्म्स पे। फॉर्म्स पे क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने कुल चार फॉर्म्स क्रिएट किए हुए हैं, how to grow your online business, subscription form, etcetera etcetera. Okay, तो इन चारों में से एक ये फॉर्म है जिसका नाम है how to grow your online business. इस पर्टिकुलर फॉर्म को जब भी कोई फिल करे, कभी भी जब भी कोई यूज़र फिल करे, तो मैं चाहता हूँ कि उसकी डिटेल्स मेरी Google Sheets में ऐड हो ऐड हो जाए। तो इस पर्टिकुलर फॉर्म को मैं क्या करूँगा, ओपन करूँगा, है ना। Then इसके अंदर जो Pabbly Connect ने मुझे वेबहुक यूआरएल दी है उसको कॉपी करके ऐड कर दूंगा। ऐड करने के लिए आपको फॉर्म ओपन करना है। Then यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करके आपको क्लिक करना है वेबहुक्स पे। Then यहाँ पे वेबहुक यूआरएल का जो ऑप्शन है इसके अंदर आपको जो भी हो डेटा है उसको बैक स्पेस से हटा देना है। जो Pabbly Connect ने वेबहुक यूआरएल दिया है उसको कॉपी करके यहाँ पे कर देना है पेस्ट। देन आपको नीचे जो सेव का ऑप्शन दिया उस पर क्लिक कर देना है। ओके, सो सेव पे हमने क्लिक कर दिया है, शो हो रहा है फॉर्म वॉज सक्सेसफुली अपडेटेड। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है, लेबल और वैल्यू ब्लैंक है, मीन्स हमारी जो वेबहुक यूआरएल है वो सक्सेसफुली हमने ऐड कर दी है। अब हमें क्लिक करना है रिकैप्चर वेबहुक रिस्पॉन्स पे और यस पे क्लिक कर देना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं अब यहाँ पे शो हो रहा है waiting for webhook response, means अभी जब भी हमारे इस फॉर्म को जिसका नाम है how to grow your online business, इसको कोई भी यूजर फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect यहाँ पे उस सबमिशन की डिटेल्स जो है अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलिए चलते हैं, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। हम ही चलते हैं यूजर बन के और फॉर्म फिल करके देखते हैं। ओके, सो प्रीव्यू करता हूँ मैं इस फॉर्म को यहीं से और यहाँ पे मैं इस फॉर्म को फिल करता हूँ। मान लीजिए मैं कोई डमी कस्टमर नाम का इंसान हूँ, डमी कस्टमर, ठीक है, और जो मेरा ईमेल एड्रेस है वो है dummy at the rate Pabbly tutes, sorry Pabbly tutes dot com. Okay, ये मैंने अपना ईमेल एड्रेस डाल दिया। देन फ़ोन नंबर यहाँ पे मैं अपना ऐड कर देता हूँ, एक सेकेंड। ओके, यहाँ पे मैंने टेस्ट फ़ोन नंबर ऐड कर दिया है, है ना। वेबसाइट यूआरएल जो है मैं इसको स्किप कर रहा हूँ, खाली ये तीनों रहने देता हूँ। Okay, register to can't blank नहीं छोड़ सकते इसको, तो यहाँ पे मैं वेबसाइट भी डाल देता हूँ अपनी Pabbly डॉट कॉम, ठीक है। देन रजिस्टर फॉर वेबिनार पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो thank you, we have received your submission. चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास तुरंत, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly Connect ने रिस्पॉन्स रिसीव कर लिया है और यहाँ पे हमारे सामने जो है नाम, ईमेल एड्रेस और जो हमने डेटा फिल किया था, फ़ोन नंबर और हमारी वेबसाइट यूआरएल, वो हमारे सामने एकदम परफेक्टली, मीन्स कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है Kajabi फॉर्म्स और Pabbly Connect के बीच का। अब जब भी हमारे Kajabi के how to grow your online business वाले फॉर्म को कोई भी यूज़र फिल करेगा तो इसी तरह से Pabbly Connect उस यूज़र की सारी डिटेल्स कैप्चर कर लेगा। अब मैं चाहता हूँ ये डिटेल्स जो मिली हैं मुझे, नाम, ईमेल और फ़ोन नंबर, ये तीनों मेरी इस Google Sheets में ऐड हो जाएं। ऐसा करवाने के लिए मुझे नीचे आना होगा, अपनी सेकंड एंड लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ कर लेना होगा Google Sheets को। सर्च करके चूज़ कर लिया Google Sheets को। देन एक्शन इवेंट में मुझे चूज़ करना होगा ऐड न्यू रो को। क्लिक करूंगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, देन ऐड न्यू कनेक्शंस पे, then sign in with Google पे। देन अपना गूगल अकाउंट चूज कर लूंगा, जिस भी गूगल अकाउंट में वो Google Sheets मौजूद है। ओके, देन नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया है और जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमारा Google Sheets कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड है सिलेक्ट स्प्रेडशीट की, तो यहाँ से मुझे स्प्रेडशीट सेलेक्ट करना है जिसका नाम है Kajabi form submission details.
तो इस स्प्रेडशीट को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये रही, क्लिक करके मैंने इसको चूज़ कर लिया है। देन इसके अंदर एक ही शीट है जिसका नाम है शीट वन, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हो गई है क्योंकि कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है। ओके, सो मैंने शीट सेलेक्ट कर लिया। अब ये मुझसे मांग रहा है यूज़र नेम, ईमेल और फ़ोन नंबर। तो यूज़र का नाम, ईमेल और फ़ोन नंबर मुझे ऊपर मिल चुका है। ये डेटा मुझे इन ब्लैंक फील्ड में ऐड करना है। ऐड करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम मैपिंग कहते हैं। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ। आपको जस्ट क्लिक करना है यूज़र नेम की ब्लैंक फील्ड पे, है ना। सामने नीचे आपके सामने आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन आ जाएगी जो कि है Kajabi. क्लिक करेंगे उसके ऊपर, जैसे ही सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें क्या नाम आ, क्या करना है, यूज़र का नाम ऐड करना है। तो यहाँ पे हम फाइंड करेंगे यूज़र नेम, ये रहा डमी कस्टमर, क्लिक करके ऐड कर दिया। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब कोई दूसरा यूज़र होगा और वो हमारे फॉर्म को फिल करेगा तो ऑब्वियस सी बात है उसका नाम डमी कस्टमर नहीं होगा, कुछ और नाम होगा, डिफरेंट नाम होगा, है ना। देन उसके बाद जो दूसरा कस्टमर आएगा वो फिल करेगा तो उसका भी नाम अलग होगा। तो ये नाम चेंज होते रहेंगे, है ना। तो जो भी नाम होंगे ऑटोमेटिकली वो वन बाय वन आके इस ब्लैंक फील्ड में ऐड होते जाएंगे, है ना, और चेंज होते जाएंगे। तो ऑटोमेटिकली डेटा फिल करवाने के लिए हमें मैप करना ज़रूरी है। जब हम मैप करेंगे तो ही ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। दैट्स वाई हमने यहाँ पे नेम मैप कर दिया। इसी तरह से ईमेल एड्रेस मैप कर देंगे, ये रहा ईमेल एड्रेस। इसी तरह से फ़ोन नंबर मैप कर देंगे, ये रहा फ़ोन नंबर। क्लिक करूंगा save and send test request पे तो आप देख पाएंगे सामने हमारे सामने तुरंत अभी इंस्टेंटली यहाँ पे नाम, ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर ऑटोमेटिकली ऐड हो गया हमारी Google Sheets में। तो इसकी प्रेजेंस बता रही है इस डेटा की हमने हमारा ऑटोमेशन सेट कर दिया है। जस्ट अब हमें सेव पे क्लिक करना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी। अब जब भी हमारे Kajabi के फॉर्म में कोई न्यू सबमिशन प्राप्त होगा तो ऑटोमेटिकली उस सबमिशन की डिटेल्स Pabbly Connect के द्वारा Google Sheets में ऐड कर दी जाएंगी, जैसे कि ये वाली डिटेल्स हुई हैं। और ये पूरी प्रोसेस खुद ब खुद होगी, आपके इन्वॉल्वमेंट की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। और जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है ये प्रोसेस होती ही रहेगी। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ क्वेरीज होती हैं, तो आप बिल्कुल मुझसे, मेरी टीम से यहाँ दी गई लिंक पर पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो ये सेकंड वाली लिंक पे जाके आप प्राइसिंग चेक कर सकते हैं। और सबसे लास्ट थिंग कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और आप सेटिस्फाई हैं तो आप इस वीडियो को शेयर बिल्कुल कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और वीडियो को लाइक भी करना मत भूलेगा। Thank you.